Hello friends, welcome you all in Jarvis Campus. आज यहाँ पे हम बात करने वाले कि ये Mixture होता क्या है, या Mixture, Mixture यानी कि हमने ऐसा बोला, हमने बोला ऐसे सीखा कि जो भी कोई भी आइटम होती है, लाइक मिल्क हो गया या फिर कोई भी खाने की चीज़, वो प्योर नहीं होती, यानी कि प्योर मैटर नहीं होता है। हमने ऐसा पढ़ा और हम सीखने वाले थे कि Mixture क्या है। तो Mixture यानी कि एक या फिर दो मैटर्स को मिक्स किया जाता है। क्या बोल रहा हूँ, एक या दो मैटर को मिक्स किया जाता है और जो भी हमें मिलता है उसको बोलते हैं हम Mixture। जैसे कि यहाँ पे एक एक्टिविटी करते हैं, यहाँ पे चार बीकर ले लेते हैं। चारों बीकर में सबसे पहले दो बीकर में क्या करेंगे, 50 एम एल वाटर रखेंगे and then sulphur and then copper sulphate के क्रिस्टल्स डालते हैं। पर फर्स्ट जो बीकर है उसके अंदर एक स्पैचुला कॉपर से एक स्पैचुला कॉपर सल्फेट का यहाँ पे क्रिस्टल डाला। सेकंड बीकर में टू स्पैचुला कॉपर सल्फेट का यहाँ पे हम क्या करेंगे, क्रिस्टल डालेंगे, उसको प्रॉपर स्टरिंग कर देंगे। थर्ड और फोर्थ बीकर जो है, क्या बोल रहा हूँ, थर्ड और फोर्थ बीकर के अंदर एक के अंदर हम पोटेशियम परमैंगनेट डालेंगे एंड फोर्थ बीकर के अंदर शुगर या फिर सॉल्ट ऐड कर देते। चारों बीकर को हमने प्रॉपरली क्या किया है, स्टर किया है। यहाँ पे आप देख पाओगे कि पहले दो बीकर जो है, पहले दो बीकर उसमें कलर या फिर ऐसा देखिए कि उसका वॉल्यूम कम हुआ है, ज़्यादा हुआ है, कलर उसका सेम है कि नहीं है, राइट। और सेम थिंग सेकंड और, और सेम थिंग थर्ड और फोर्थ जो बीकर है उसमें भी चेक कीजिए। यहाँ पे आप देख पाओगे कि हर एक बीकर में, हर एक बीकर में यहाँ पे मिक्सिंग जो है वो प्रॉपर हुआ है, पर कलर की पर अकॉर्डिंग टू, पर अकॉर्डिंग टू कलर अगर देखेंगे तो हर एक Mixture में क्या है, कलर डिफरेंस दिख रहा है आपको। यहाँ पे आप देख पाओगे कि Mixture जो है वो प्रॉपर होता है। यहाँ पे आप देख पाओगे कि मिक्सिंग प्रॉपर हो गए, but in the sense of colour ये सब डिफरेंट है, यानी कि हम ऐसा बोल सकते हैं कि हर एक Mixture डिफरेंट कलर का हो सकता है। साथ ही साथ यहाँ पे देखें तो बीकर के ऊपर के हिस्से में और बीकर के लोअर साइड में, दोनों साइड में अगर चेक करें तो जो पोटेशियम परमैंगनेट हमने डाला था या फिर कॉपर सल्फेट यहाँ पे क्रिस्टल डाले थे, तो उसका जो सॉल्यूशन बना है उसका जो रेशियो होगा सेम होगा। Like water and copper sulphate का रेशियो जो अपर साइड में होगा वही सेम रेशियो नीचे की डाउन साइड में होगा, यानी कि परफेक्टली मिक्स हो गया है। तो यहाँ पे आप देख पाओगे कि Mixture को भी हम डिफरेंट साइड से अगर यहाँ पे Mixture को भी अगर हम डिफरेंट तरीके से बना दे या किसी और का भी Mixture देखे तो यहाँ पे ऐसा बोल सकते हैं कि Mixture में भी कुछ डिफरेंट वेरिएशंस है। यस, तो यहाँ पे यही वेरिएशंस को हम क्या करने वाले, तीन पार्ट में हमने डिस्ट्रीब्यूट किया है, सॉल्यूशन, सस्पेंशन एंड कोडा।
एंड कोलाइडल मिश्रण। यानी कि हमने मिक्सचर्स के तीन पार्ट बनाए हैं, राइट। वो तीनों पार्ट को हम वन बाय वन सीखेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.